तो दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे या कुछ सवाल पूचेंगे लव के बारे में या ट्रू लव के बारे में ताके आपको clarity मिले कि असल में प्यार है क्या और जो आप लव को समझ रहे हो क्या वो है या वो नहीं है तो दोस्तो मेरा नाम है गुरूपिज सिंग महेक इसको चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहला सवाल अपने आपसे पूचेंगे जब या आप ये वर्ड प्यार या लव सुनते हो तो आपको उस टाइम पर किस तरह की feeling एसो सेट होती है क्या आपको ये जो लव है ये बहुत ज़ादा controlling वाला feel होता है या कोई fascinating चीज लगती है या आपको लगता है ये बहुत ज़ादा आपकी life में आपको ज़रुत है इस चीज की या ये चीज आपकी life में बहुत ज़ादा missing है किस तरह कि आपको feeling आती है ये word जब आप सुनते हो love क्या ये कोई particular person के साथ attached आपने किया हुआ है या कोई particular job के साथ attached किय हुआ है या कोई particular life का आपका scenario है उसके साथ attached है ये चीज़ पर जरूर गौर करें दूसरा सवाल अपने आप से पूचिए कि जो आपकी definition है love के बारे में वो conditional है या वो unconditional है एक मदर है जो expect कर रही है बेबी है उसके पेट के अंदर और उसका सारा attention उस बेबी की तरफ है सार उसका attachment या continuously जो प्यार है उसकी तरफ है ठीक है तो इस तरह का love मैं बोल सकता हूं कि यह है unconditional love जहां पे अपने conditions नहीं रखी तुम ऐसे हो ऐसे हो तो मैं तुमको प्यार करूँगा या करूँगी या तुम ऐसा ऐसा करोगे तो मैं तुमसे प्यार नहीं करूँगा या नहीं करूँगी तो आपके love की definition conditional है या unconditional यह आपको अपने आपसे पूछने है तीसरा सवाल अपने आपसे पूछिए कि जो आप affection देते हो अपने partner को या जिसको भी आप person को love करते हो उसे affection देते हो प्यार देते हो क्या यह आप Gift की तरह देते हो या यह neediness से आता है कि आपके अं रिजिस्टर करें और ध्यान दे कि उसको भी आपको यह चीज रिटन में देनी है और आपके अंदर की अल्टिमेटली जो एंटीनेस है वो फुल्फिल होगी आपको फुल्फिल लगेगा आपको वैलिडेटिट लएगा तो यह गिफ्ट की तरह प्यार दे रहे हो कि इन्वे इतना ही दूँ या इतनी कॉंटिटी में ही दूँ या इतना टाइम ही दूँ या इस तरह से ही भेव करूँ क्या बहुत जदा कैल्कुलेटिव होके प्यार दे रहे हो या एक फ्लो में जाते हुँ दे रहे हो अगला सवाल अपने आपसे पूछी कि क्या आप जिन लोगों को प्यार करते हो लव करते हो चाहिए आपके वो बच्चे है चाहिए आपका पार्टनर है चाहिए आपके वो पैरिंट्स है चाहिए कोई पर्टिकुलर फ्रेंड है या कोई आपका लविंग पार्टनर है क्या उस परसन को आप लव करते हो एकसेट करते हो उसके सारे गुड और bad को, यूँकि जो human beings है वो कोई pre-tuned कोई particular machines नहीं है कोई robots नहीं है, हर एक person के नदर हर एक quality नहीं होगी, हर एक person हर एक person की तरह नहीं होगा और एकदम ideal behavior जैसा आप चाहते हो, या जैसा आपका behavior है वैसा आपके partner का हो, या जिससे आप love करते हैं उसका वो ऐसा possible नहीं है खामिया आपके अंदर है, मुझ में है सभी के अंदर है, तो जब आप किसी से love करते हो, ये भी सवाल अपने आप से पूछे है कि क्या आप उसके सारे positives को वो तो accept करते ही हो, सभी करते है क्या negative को भी accept करते हो क्या ये मानती हो कि इस person से मैं प्यार करता हूँ या करती हूँ पर इसमें ये कमिया है, पर ठीक है उसके साथ भी मुझे ये person पसंद है ये कमियों को दूर करने कोशिश की जा सकती है पर वो कमिया या वो bad habits वो person को bad नहीं मनाती है छेवा सवाल जो आपको अपने आप से पूछना चाहिए कि बहुत साथ लोगों से प्यार करते है करना चाते है, प्यार में पढ़ते है क्योंकि वो अपनी कोई life की problem से भागना चाते है उनकी life में कोई particular problem आगी जिसको face नहीं कर पा रहे है उन्हें लग रहा है कि प्यार उनकी इस problem का solution है या वो person आएगा वो कोई miracle कर देगा कोई magic wand चला देगा कि उनकी life की problem चल जाएगी या maybe उनको strength मिल जाएगी उस person से उस problem को handle करने के लिए तो problem solve करने के लिए life की कोई particular problem solve करने के लिए अगर कोई person marriage कर रहा है या love कर रहा है किसी को या किसी के साथ engage हो रहा है या mingle कर रहा है तो ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है next सवाल अपने आप से पूछे क्या आप love के element को अपनी life के सारे areas में जोड सकते हो अपने job के अंदर या अपने आसपासे कलीक्स के साथ आप जब बातचीत करते हो mingle करते हो जो भी आप काम घर में करते हो कोई passion है आपकी obvious है जो आपको चीज़े पसंद है जो भी चीज़ आप life के अंदर करते हो चाहे वो boring लग रही है आपको चाहे बहुत tedious है चाहे वो बहुत difficult है क्या आपको लगता है कि अगर आप प्यार लेकर उस चीज़ को करो या लव के साथ उस काम को करो तो उसको करना थोड़ा आसान हो जाएगा या उसका जो result है वो और थोड़ा सा बहतर हो सकता है या क्या आपका जो irritation या frustration ने वो थोड़ा कम हो सकता है next सवाल लव के बारे में जो पूछना आपको बहुत ज़रा ज़रूरी अपने आप से वो है कि क्या आप reality और logic और rationally लव को ले रहे हो या क्या आप कोई fantasy world का जो लव का definition है आपने accept कर ली कि बहुत सारे लोगों ने movies से, serial से, friends से जो जो उन्होंने देखा है social media पे ideal wedding, ideal love, ideal couple, ideal family life जो जो चीज़े उन्होंने definitions देखी है stereotypes देखे है उसकी वज़े से उन्हें लग रहा है कि उनकी life बहुत incomplete है उनकी life के अंदर love बहुत lack करता है और वो कोई ऐसे love को chase कर रहे है या ऐसे love के बारे में सोच रहे है या उसको उन्होंने अपना goal बना के रखा है जो exist ही नहीं करता जो reality में है ही नहीं वो एक illusion है, वो एक fantasy है, वो एक dream की तरह है जो real life में शायद possible भी नहीं है तो आप सोचिए कि क्या आपकी जो love की definition है वो reality पे based है, क्या वो fantasy पे based है नाइन सवाल अपने आप से पुझे है कि life में कुछ भी करने के लिए आप जब motivate हो रहे हो क्या वो motivation, love से आ रहा है क्या वो fear से आ रहा है अगर वो जो motivation है reward से आ रहा है, reward के लालक से आ रहा है ठीके तो वो investment की तरह है क्या वो डर से आ रहा है अगर वो किसी fear से आ रहा है तो आप consequences के बारे में डर कर आप में भी उस चीज़ को कर रहे हो उस काम को कर रहे हो लेकिन अगर आपका जो motivation है ठीके मुझे एक particular काम करना है या मुझे एक particular hobby को pursue करना है या यह मेरा life का बोल है क्यूंकि मैं उसके साथ love में हूँ मुझे वो अच्छा लगता है करना तो आप कभी भी interest lose नहीं करोगे similarly जो आपका life partner है बहुत बार लोग बोलते हैं कि हम लोग interest lose कर जाते हैं अपने life partner के अंदर या जिस person के साथ हम married है क्यूंकि जो शायद आपकी जो love की definition है वो fear से आ रही है या वो reward के anticipation से आ रही है तो आप continuously anticipation में हो कुछ मांग रहे हो, कुछ सीख कर रहे हो किसी चीज के लिए रुके हुए हो continuously या किसी चीज बुरा ना हो जाए उसके आप डर में हो तो इसलिए आप भी continuously या consistently love नहीं कर पाते और आखरी सवाल अपने आप से पूचिए कि जो आपका love है, क्या वो healthy है healthy और unhealthy love के अंदर अगर आपको मैं difference बताना चाहूँ तो example है कि एक flower है एक बगीची के अंदर वो flower है आपको fragrance दे रहा है बहुर अच्छा दिख रहा है, beautiful दिख रहा है आप उसके नजदीक जाते हो, आप उसको देखते हो, आप उसको हलके से touch करते हो आप उसकी care करते हो, आपको बहुर अच्छा लगता है और suddenly आप उसको pluck कर देते हो तो जैसे ही आपने उस flower को pluck किया तो उस दिन से ही वो wither होना चालो हो जाता है मरने लग जाता है वो flower, उसकी life उससे खतम हो जाती है, तो relationship में भी जब आपका partner आपके साथ में है उसको whole heartedly accept करना जरूरी है, उसे support देना जरूरी है, पर जब आप ये सोचते हो कि ये person मेरे control में है मैं इसको pluck कर लूँ, मैं इसको अपना बना लूँ, मैं अपने पास रख लूँ ये मेरा है, ये मेरी है आप control freak हो जाते हो, आप उस person की individuality के उपर जब खतरा बन जाते हो या उस person के उप control करने के बारे में सुचते हो, या उसकी independence को होने लग जाते हो, उसी time पे उस love के अंदर एक unhealthy चीज़ आती है, एक decline आ जाता है, वो person की growth रुख जाती है, वो person की creativity रुख जाती है, वो person खुद की तरह जीना, खुद की तरह reality में जैसा वो है, वैसा होना छोड़ देता है, वो डर में जीने लग सकता है, इसलिए ये भी सोची है, ये भी अपने आपसे पूछी है, क्या आपका जो love है, जो आप किसी से कर रहे हो वो healthy है या वो unhealthy है, तो दोस्तों मैं sure हूँ कि ये सारे questions से आपको कुछ-कुछ अंदाजा आया होगा, कि असल में love क्या है और क्या नहीं है क्या आप कुछ misconceptions को ही reality समझके बैठे हो, और real love क्या है, और क्या-क्या questions आया फवाल, आपको आपने आपसे पूछने चाहिए आपको self-introspect करने में help करेंगे और जानने में help करेंगे real love के बारे में तो दोस्तों ये वीडियो था इतने अगर आपको वीडियो पसंदा है लाइक करें, कमेंड करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर देए चैनल को और देखते रहे है life coach